शिमला में हिमाचल मंत्रिमंडल की बैठक इस समय चल रही है। मंत्रिमंडल की बैठक में कई फैसले भी लिए गए हैं। जल शक्ति विभाग में 3970 पद भरे जाएँगे। चुनावी साल में नौकरियों का पिटारा खुलता नजर आ रहा है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मंत्रिमंडल की बैठक में कई फैसले जो हैं लिए जा सकते हैं। और साथ ही आपको ये जानकारी दे दें, फिलहाल जल शक्ति विभाग में 3970 पद भरे जाएँगे। तो यानी कि कुल मिलाकर आप अंदाजा लगा सकते हैं, एक तरफ विपक्ष की ओर से आरोप लगाए जाते हैं सरकार पर कि जब से सरकार आई है तो अग्निपथ जैसी योजनाएँ जरूर ला रही है, लेकिन बेरोजगारों की जो दर्द को है वो और ज्यादा गहरा कर रही है, जख्म को और ज्यादा गहरा कर रही है। खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता प्रदीप ठाकुर हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। प्रदीप, कैबिनेट की बैठक इस समय चल रही है, बैठक में क्या कुछ खास रहेगा ये हम आपसे जानेंगे, लेकिन उससे पहले विपक्ष के बेरोजगारी के आरोपों के बीच कैबिनेट की बैठक में ये फैसला काफी ज्यादा अहम है कि 3000 से ज्यादा पद जल शक्ति विभाग में भरे जाएँगे।
बिल्कुल दीपशिखा, आपने सही कहा, इस वक्त कैबिनेट बैठक चल रही है और कुछ ही देर में ये बैठक खत्म हो जाएगी। हालाँकि कुछ एक अधिकारी कैबिनेट बैठक से बाहर आ चुके हैं जिनके एजेंडा खत्म हो चुके हैं और उनके साथ साथ कैबिनेट मंत्री सुरेश भारद्वाज भी कैबिनेट से जो है वो निकल चुके हैं, उनके भी जो एजेंडा आइटम है वो शायद समाप्त हो गए थे। तो ऐसे में जो बाकी मंत्री हैं, इक्का दुक्का एजेंडा आइटम अभी बची हुई है। जो पहले जानकारी थी कि 120 के करीब तमाम जो एजेंडा आइटम है, जिसमें मुख्य एजेंडा भी है और उसके साथ साथ जो सप्लीमेंट्री एजेंडा होता है वो इतने कुल मिलाकर थे और अठासी के करीब मुख्य एजेंडा आइटम इस बैठक में थे। क्योंकि लंबी बैठक हुई हुई है और सुबह 11 बजे से ये बैठक चल रही थी और अभी भी कह सकते हैं कि जो एक दो एजेंडा आइटम बचे हैं उसके बाद ये संख्या जो है वो काफी ज्यादा हो सकती है और बड़े फैसले आज इसमें लिए जा सकते हैं सरकार की तरफ से।
हम्म
अभी जो बातें निकलकर सामने आई है उसमें खास तौर पर प्रदेश में बेरोजगारी का जो एक मुद्दा चलता है उसको देखते हुए रोजगार के द्वार खोलने की कोशिश यहाँ पर जयराम सरकार ने की है और उसमें जल शक्ति विभाग में पैरा वर्कर भरे जाएँगे और ये 3970 पद कुल मिलाकर इसमें सृजित किए गए हैं, उनको कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इसके साथ साथ ये भी जानकारी है कि कुछ मुख्यमंत्री की घोषणाएं हैं जिसमें स्कूल से जुड़ी हुई है, कुछ स्वास्थ्य संस्थानों से जुड़ी हुई है, उससे जुड़े फैसले भी इस कैबिनेट बैठक में हुए हैं। और जो प्रदेश में कर्मचारी है, खासतौर पर कॉलेज कैडर के जो प्राध्यापक हैं, उनको वो यूजीसी पे स्केल की मांग कर रहे थे।
जी।
ये एजेंडा भी आया है, लेकिन उसमें निर्णय क्या हुआ है ये फिलहाल जैसे ही कैबिनेट खत्म हो जाएगी उसके बाद स्थिति क्लियर होगी। और इसके साथ साथ बड़े फैसले और भी क्या रहे होंगे ये भी जो है जैसे ही कैबिनेट खत्म हो जाएगी उसके बाद सारी स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। लेकिन रोजगार को लेकर कहीं ना कहीं फोकस किया गया है, नौकरियों का पिटारा जो है यहाँ पर खोला गया है। बहुत ज्यादा पद हम कह सकते हैं 3950। हालाँकि समय कम है, अब इसकी भर्ती किस तरह से होगी, क्या प्रक्रिया रहेगी, ये तो बाद का विषय होगा, लेकिन इतना जरूर है कि अभी इन पदों को मंजूरी दे दी गई है। जल शक्ति विभाग में काफी समय से मांग की जा रही थी कि पद जो है उनको मिलने चाहिए। डिमांड लगातार जल शक्ति विभाग जनरेट करता रहा, लेकिन आज आखिरकार कैबिनेट बैठक में ये मंजूरी मिल गई है। जी दीपशिखा।
बिल्कुल प्रदीप, तो कैबिनेट बैठक में जो फैसला है कहीं ना कहीं चुनावी एजेंडे के आसपास भी घूमता हुआ दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल दीपशिखा, आपने सही कहा, क्योंकि चुनावी वर्ष है और ऐसे में लगातार प्रदेश सरकार पर भी बेरोजगारी से जुड़े जो विषय, जो बेरोजगारी से जुड़ा विषय है वो एक बड़ा मुद्दा सरकार के खिलाफ रहा। विपक्ष हमेशा बेरोजगारी को लेकर सरकार को घेरती रही है, तो ऐसे में ये भी अब सरकार की एक कोशिश कहीं ना कहीं रहेगी कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं तो जो नए पद सृजित करके उनकी भर्ती अगर होती है तो युवाओं के भीतर जो रोष होता है वो रोष खत्म किया जा सके।
जी
इसी दृष्टि से हम कह सकते हैं कि जल शक्ति विभाग में तीन हजार नौ सौ पचास पद जो है वो सृजित किए गए हैं। पूर्व में भी जो कैबिनेट बैठक।
बिल्कुल, यानी कि कहीं ना कहीं युवाओं को खुश करने की कोशिश यहां पर सरकार की ओर से की जा रही है। शुक्रिया प्रदीप, तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।